नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Concept masti पर। दोस्तों, हम लोग जो बेसिक इलेक्ट्रिसिटी का लेक्चर पढ़ रहे हैं, आज ये उसका चौदहवां वीडियो है। तो पिछले वीडियो में हमने बताया था आप लोगों को आयतन प्रतिरोध, जिसमें हमने लंबाई खींचकर बढ़ाने के लिए फार्मूला बताया था, लंबाई खींचने पर कितना परिवर्तन था प्रतिरोध में, वो उसका फार्मूला बताया था और डिटेल में बताया था। लेकिन कुछ बच्चों ने कमेंट बॉक्स में बताया था कि थोड़ा थोड़ा समझ में नहीं आया है, तो मैं थोड़ा सा उसका रिपीट करूँगा, उसके बाद उस पर न्यूमेरिकल कराऊंगा। कम से कम हर टाइप के जितने भी न्यूमेरिकल आपके पेपर में बनते हैं तो हर टाइप के न्यूमेरिकल आपको मैं करा दूंगा। तो टेंशन ना लीजिएगा, एक एक क्वेश्चन आपको समझ में आ जाएगा। और अभी तक जिनको नहीं समझ में आया है तो उनको भी समझ में आएगा, लेकिन एक बार फिर से आप उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा पहले वाले को, वहाँ से आपको क्लियर हो जाएगा। लेकिन आज फिर मैं एक बार बताऊंगा, पूरा डिटेल में तो नहीं बताऊंगा, लेकिन एक बार बताऊंगा ज़रूर और ढंग से बता रहा हूँ। और उस टाइप के जितने भी क्वेश्चन बनेंगे आपको क्वेश्चन मैं कराऊंगा। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और वीडियो अगर अच्छी लगेगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि ये टॉपिक जितना मैं आसानी से बताऊंगा उतना आसान है नहीं, लेकिन मैं आपको ऐसे इतना सही ढंग से बताऊंगा कि उम्मीद है कि आपको जितने भी कभी भी क्वेश्चन आएंगे तो आप आपके पास अगर सही से समझ लिए तो गलत क्वेश्चन होने की संभावना न के बराबर, और मात्र चार से पाँच सेकंड में आप ये सवाल कर जाएंगे, ये भी क्लियर है। तो ध्यान से देखिएगा, मैं एक बार फिर से उसको रिपीट करता हूँ, और वीडियो पसंद आएगी तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। <clears throat> तो आगे चलते हैं, देखते हैं। तो देखिए हमारा टॉपिक क्या था, कोई तार है उसकी लंबाई को बढ़ा रहे हैं। तो मैंने उस दिन बताया था कि लंबाई को दो तरीके से बढ़ा सकते हैं, एक लम तार को खींचकर, तार मतलब वायर, वायर को खींचकर या वायर में वायर को जोड़कर। तो हम ले रहे हैं दो कंडीशन, देखिए यहाँ पे एक वायर ले रहे हैं यहाँ पे, जिसका क्रॉस सेक्शनल एरिया जो है मोटाई ए वन है और इसकी लंबाई कितनी है एल वन है, और इसका प्रतिरोध कितना है आर वन है। तो अब इसका जो प्रतिरोध होगा आर वन वो कितना हो जाएगा, प्रतिरोध के नियम से rho L one upon A one, जहाँ रो क्या है तार, वायर का या तार का विशिष्ट प्रतिरोध है। अब बात आती है कि इस तार को अब हम, तार वही है, तार की लंबाई को बढ़ा दें। तो अभी मैं कुछ नहीं बता रहा हूँ कि खींच कर बढ़ा रहे हैं कि डायरेक्ट बढ़ा रहे हैं, अब ध्यान समझिएगा। तो हम यहाँ पर तार की लंबाई क्या कर दे रहे हैं, बढ़ा दे रहे हैं।
तो इसकी लंबाई हो गई एल टू और इसका क्रॉस सेक्शनल एरिया हो गया ए टू और इसका रेजिस्टेंस हो गया are to. अब तार को खींचेंगे या तार जोड़ेंगे तो हम उसी वायर को जोड़ेंगे जिसका वो पहले से तार है, वायर है, तो उसका विशिष्ट प्रतिरोध सेम होगा, क्योंकि विशिष्ट प्रतिरोध किस पे डिपेंड करता है, वायर पे ही। तो रो क्या हो जाएगा, जो रो इसका है वही रो इसका हो जाएगा। तो हमारा जो are to मिलेगा यहाँ पे आपको क्या मिलेगा, rho L two upon A two. बात क्लियर है? <clears throat> तो अभी हमने ये नहीं बताया कि तार को खींच रहे हैं या डायरेक्ट जोड़ रहे हैं, लेकिन ये बताया ज़रूर कि तार की लंबाई में वृद्धि कर रहे हैं, लेकिन ये भी नहीं उसमें कंडीशन बताया गया है कि आपकी लंबाई कैसे वृद्धि की जाती है। तो अब यहाँ पर आपको अभी कुछ नहीं देखना, ध्यान से देखिएगा। तो अब ये समीकरण एक कर लीजिए और इसको समीकरण दो कर लीजिए। अब हम भाग दे रहे हैं समीकरण एक का समीकरण दो में, तो हम right hand right hand side वाला राइट हैंड साइड में डिवाइड हो जाएगा आर वन बटे में are to, और ये रो आर वन का मान इसमें ऊपर रखेंगे rho L one upon A one, इसका भाग दे देंगे rho L two upon A two. तो अब इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो आर वन बटे में are two equal to हो जाएगा, ये रो से रो कैंसिल हो जाएगा, तो एल वन बटे में ए वन ये वाला, और ये जब ऊपर जाता है तो हो जाता है नीचे वाला ऊपर हो जाता है, ऊपर हो जाता है A two upon L two. तो मैंने बोला था कि ये आपके लिए रामबाण है, यही फार्मूला जो है आपको हमेशा काम आएगा, चाहे लंबाई कैसे भी बढ़ाएं। तो इसका लिखने का भी मैंने पिछली वीडियो में तरीका बताया था। तो मैंने क्या बताया, देखिए यहाँ पे आर वन किस पे डिपेंड कर रहा है, एल वन पे समानुपाती है, और ए वन के क्या है, व्युत्क्रमानुपाती है। तो हमने ये आर वन ऊपर है तो एल वन के समानुपाती है, तो एल वन भी ऊपर होना चाहिए, आर वन ऊपर है तो एल वन भी ऊपर है, और ए वन के व्युत्क्रमानुपाती है तो देखिए ए वन नीचे है। अब बात आती है are to की, are to नीचे है तो नीचे है तो एल टू क्या होना चाहिए, नीचे होना चाहिए, क्योंकि एल टू are to किसके समानुपाती है, एल टू के, तो एल टू क्या है, नीचे है। और ए टू क्या होना चाहिए, ये नीचे है तो ये यहाँ ऊपर था तो ये नीचे था, तो यहाँ ये नी, नीचे है तो ए टू क्या हो जाएगा, ऊपर, और बीच में गुणा का चिन्ह कर दिया। सिंपल सा आपको याद करने का तरीका भी मैंने बताया था, और ये सॉल्व करके भी दिखा दिया कैसे आता है। ये बात क्लियर होगी इतना। अगर कुछ भी नहीं आता है तो आपको इतना तो करना ही पड़ेगा, इतना अगर भूल जाते हैं बाई चांस तो अगर ये अगर आपको सही समझ में आ गया तो आप कोई भी सवाल कर सकते हैं। अब देखिए आपको करना क्या है। अब क्वेश्चन है तार या वायर की लंबाई को बढ़ाकर एन गुना कर दिया जाए, क्या कर दिया जाए, एन गुना कर दिया जाए। तो ये बताइए पहले तो वायर की लंबाई क्या थी, एल वन थी, और बाद में कितनी हो गई, एल टू हो गई। तो एन गुना करने का मतलब क्या है, जो बाद में एल टू है वो किसका पहले वाले का एन गुना हो गया। मतलब अगर हमारे पास दस रुपया है तो बाद में बढ़ के कितना हो गया, दस गुना हो गया, तो दस दाम कितना हो जाएगा, सौ। तो पहले का कितना हो जाएगा, दस गुना, तो मतलब दस का ही तो दस गुना कर रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, क्वेश्चन के अनुसार तार की लंबाई में कितनी वृद्धि कर रहे हैं, एल टू बराबर एन एल वन। क्या कर रहे हैं, एन एल टू बराबर एन एल वन। अगर कम करते तो भी हो जाता, कोई दिक्कत नहीं। तो एक को पहले सॉल्व करिए, उसके बाद कम करने वाला भी इसी मेथड से लग जाएगा, कोई टेंशन नहीं। तो हमारा क्या कर रहे हैं, तार की लंबाई में वृद्धि कर रहे हैं, तो यही चीज़ ध्यान दीजिएगा। तो इसमें वृद्धि कर रहे हैं किसकी, इसका एन गुना कर रहे हैं। तो एन गुना हम इसलिए ले रहे हैं कि एन गुना से आपको एक फार्मूला बन जाएगा जिसे आप पाँच सेकंड में भी या दो सेकंड में भी सवाल को सॉल्व कर देंगे। तो एल टू इक्वल टू क्या आ जाएगा, एन एल वन। बात क्लियर है। और एक चीज़ और ध्यान दीजिए, जैसे लंबाई बढ़ेगी, लेकिन अभी देखिए दो कंडीशन हमने बताया, जब तक बोलेगा नहीं कि तार या वायर को खींच कर लंबाई बढ़ा रहे हैं, तब तक हम मानेंगे कि वायर में वायर को जोड़ा जा रहा है। मतलब एक वायर था, इसमें वायर को जोड़ दिए, और जब जोड़ा जाता है तो इसके इस क्षेत्रफल में कोई परिवर्तन नहीं होता है, बस लंबाई में ही इसको जोड़ दिया तो इसके इसके क्षेत्रफल में कोई परिवर्तन नहीं हुआ। लंबाई में परिवर्तन हो गया लेकिन क्षेत्रफल में परिवर्तन नहीं हुआ। तो हम बस क्या लेना है अभी, तार की लंबाई को एन गुना बढ़ा रहे हैं। मैंने कोई कंडीशन नहीं दिया खींच कर बढ़ा रहे हैं या कैसे बढ़ा रहे हैं। तो हमने क्या लिया, नॉर्मल सा method L two N L one हो गया। बात क्लियर। तो अब यहाँ पर आ रही, तो यहाँ पर हम कर रहे हैं वायर की लंबाई एन गुना बढ़ाने पर। बात क्लियर है, एन गुना बढ़ाने पर। और जब तक बोलेगा नहीं खींचकर, या देखिए मैंने पिछले वीडियो में बता चुका हूँ, खींचकर या क्षेत्रफल बढ़ाकर या त्रिज्या बढ़ाकर या डायमीटर बढ़ाकर, जब तक इन तीनों की चारों की बात नहीं करता है तब तक हमको क्या मानना पड़ेगा कि वायर्स में वायर को जोड़ा जा रहा है। तो बस हम उस समय मानेंगे कि ए क्या है, दोनों कंडीशन में समान है। तो ए वन बराबर क्या हो जाएगा, ए टू। तो बढ़ाने पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर देखिए कोई कंडीशन, लंबाई एन गुना बढ़ा है, सिर्फ एन गुना बढ़ा रहा है। तो जनरली हम लोग क्या करते हैं, वायर को वायर से जोड़ देते हैं। तो हमारा क्या हो जाएगा, ए वन बराबर ए टू। बात क्लियर। तो अब देखिए अब इसी में एल टू का मान और ये मान रख दीजिए, आपका फार्मूला बन के तैयार हो जाएगा। तो R two R one upon R two equal to L one, L two का, एल टू का मान हम इसमें रख दे रहे हैं, L, L one A one का मान ए वन कर दें और ये हो जाएगा गुणे ए टू का भी ए वन कर दें क्योंकि ये दोनों बराबर है, और एल टू बराबर क्या हो जाएगा N L one, N L one, ये ए वन से ए वन कैंसिल, एल वन से एल वन कैंसिल, तो ये क्या हो जाएगा आर वन बटे are to बराबर वन एक बटे एन, तो are to बराबर क्या हो जाएगा एन आर वन, सिंपल सा हो गया। Are to बराबर क्या हो गया एन आर वन। तो जब तार की लंबाई या वायर की लंबाई एन गुना बढ़ाती बढ़ाई जाती है तो उसका प्रतिरोध भी क्या बढ़ जाता है, एन गुना बढ़ जाता है। मतलब कि अगर तार की लंबाई दस गुना बढ़ाएंगे तो प्रतिरोध दस गुना बढ़ जाएगा, अगर पाँच गुना बढ़ाएंगे तो पाँच गुना बढ़ जाएगा। ये कब है, जब कोई कंडीशन नहीं दिया रहे। बात क्लियर हो गई होगी। तो अब यही दे देता कि यन गुना घटाने पर क्या देता है, तार की लंबाई यन गुना कम करने पर, तो कम कैसे कर सकते हैं, तो वायर को काट देंगे, बीच से कहीं से काट देंगे तो उसकी लंबाई क्या हो गई, कम हो गई। तो अब यहाँ पर एल टू क्या हो जाएगा, तो ये उम्मीद कर रहे हैं कि ये नोट कर लिए होंगे आप लोग। तो अब यहाँ पर देखिए नोट तो कर लिए होंगे, लेकिन किसी के बगल में मैं आप लोग को बता देता हूँ। तो अब यहाँ पर जब कम करेंगे तो एल टू क्या हो जाएगा, यहाँ पर लिख दे रहे हैं कम करने पर, तो एल टू क्या हो जाएगा, एल वन बटे में एन हो जाएगा। तो जब ये मान इसमें रखा जाएगा तो इसको सॉल्व करके देख लीजिएगा, तो are to बराबर आपका आएगा आर वन बटे में एन। मतलब जितनी लंबाई कम कर रहे हैं उसी अनुपात में प्रतिरोध भी क्या हो जाता है, कम हो जाता है। तो अगर पहले प्रतिरोध दस ओम है और उसकी लंबाई पाँच गुना बढ़ा दिए, पाँच गुना बढ़ा दिए तो दस पाँचे कितना हो जाएगा, पचास। और पहले अगर रेजिस्टेंस पचास ओम है और उसकी लंबाई पाँच गुना कम कर दिए तो पचास बटे में पाँच भाग दे दें कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। तो उम्मीद कर रहे हैं कि अब इस टाइप का क्वेश्चन आपके गलत नहीं होंगे। एकदम सिंपल सा एक लाइन में है। अगर ये नहीं आता है कहाँ से आता है, तो यहाँ से आ जाता है, सॉल्व कर लेंगे आराम से। अभी इस पर हर टाइप का मैं क्वेश्चन आपको कराने वाला हूँ। अब देखिए अब दूसरा कंडीशन क्या है। अब देखिए यहाँ कंडीशन है वायर की लंबाई यन गुना बढ़ाने पर। अब यन गुना यहाँ पर दे दे खींच कर, तार की लंबाई खींचकर यन गुना बढ़ाने पर, सिंपल सी बात है, खींच कर अब बढ़ा रहा है। तो आप इमेजिन करिए, कोई वायर को अगर आप खींचते हैं, वायर के जगह पर अगर ऐसे नहीं समझते, एक रबड़ ले लीजिए, रबड़, रबड़ को आप खींचेंगे तो पहले वो मोटा रहेगा, जब खींचेंगे तो लंबाई बढ़ेगी तो रबड़ क्या होता है, पतला होता है। वैसे ही अगर ये वायर है, अगर इसको आप खींचेंगे तो इसकी मोटाई क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो मोटाई कम होने का मतलब ये क्रॉस सेक्शनल एरिया क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो मैंने पिछली वीडियो में आपको ये बता दिया था कि कितना कम होगा, मतलब जितनी लंबाई, जितनी गुना लंबाई बढ़ती है उतना गुना क्षेत्रफल क्या होता है, कम होता है। आज मैं डायरेक्ट बताऊंगा वहाँ से, उसको मैं सॉल्व नहीं कराऊंगा। अगर देखना हो तो पिछली वीडियो में आप उसको देख सकते हैं कैसे मैंने आयतन के हिसाब से दिया था और उसको सॉल्व कराया था। तो अब देखिए, वायर की लंबाई एन गुना बढ़ाएंगे तो एल टू क्या हो गया, एन एल वन। अब खींच कर बढ़ा रहे हैं तो हमारा यहाँ पर हो जाएगा A two equal to A one upon N. बस यही आपको ध्यान देना है, मतलब कि कुछ नहीं समझ में आया तो आप रट्टा भी मारिए, जितनी लंबाई बढ़ेगी खींचने पर उतना उसका क्षेत्रफल कम होगा। तो देखिए लंबाई एन गुना बढ़ी है तो क्षेत्रफल उतना क्या हो गया, कम हो गया, और इसी का मान इसमें रख दीजिए, आपका सवाल सिंपल सा हो जाएगा। तो देखिए हम रख रहे हैं आर वन बटे में R two equal to L one बटे में A one into A two का मान क्या रखेंगे, ए वन बटे एन, ए वन बटे एन, और बटे में क्या हो जाएगा, एल टू का मान क्या हो जाएगा, एन एल वन, ये हो जाएगा एन एल वन। अब इसको सॉल्व करिए, देखिए ये हो जाएगा L one upon A one, इसको सॉल्व करेंगे तो ए वन अपान ये नीचे चला जाएगा तो एन स्क्वायर गुणे एल वन, एन स्क्वायर गुणे एल वन, तो एल वन से L one cancel, A one से ए वन कैंसिल, तो आपका फार्मूला क्या निकल के आएगा, R two equal to N square R one. मतलब कि लंबाई अगर खींच कर आप यदि बढ़ाते हैं तो जो उसका प्रतिरोध होता है उसके जितना गुना बढ़ाते हैं उसके स्क्वायर के गुना बढ़ जाता है। सिंपल सा है। देखिए इसको, देखिए सोचेंगे कि एक बार आप वीडियो देख लें और देखकर कहीं नोट ना करें तो कभी आपका कभी भी समझ में नहीं आएगा। ये टॉपिक बहुत ही ईजी नहीं है, लेकिन समझ गए तो एकदम ईजी है। तो इसको एक दो बार नोट करिए और समझिए कैसे कहाँ से आ रहा है। अगर ये वीडियो नहीं समझ तो पिछले वीडियो को भी एक बार देखिए, लेकिन उम्मीद करें कि आपको समझ में आ गया। और समझ में आ गया तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिख दीजिए कि हाँ सर समझ में आ गया। जिन्होंने कम से कम जिनको पिछली वीडियो में समझ में नहीं आया था वो तो ज़रूर लिख दें, और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा।
अब देखिए, अब यही बोल दे कि लंबाई बढ़ाने पर यह आ गया are to बराबर एन स्क्वायर आर वन. अब लंबाई कम करेगा, अब लंबाई कम करेगा तो कम वो वाली कंडीशन नहीं, अब लंबाई दबा कर इसको दबाया जाएगा तो दबाएंगे तो लंबाई कम होगी, तो इसकी दबाएंगे तो लंबाई तो कम होगी लेकिन इसकी मोटाई क्या हो जाएगी, बढ़ेगी। तो अब लंबाई जितनी कम होगी उतना ये क्षेत्रफल बढ़ जाएगा। तो उसके लिए कंडीशन आ जाएगी लंबाई दबाकर एन गुना कम करने पर, तो ये are two equal to हो जाएगा आर वन बटे में एन स्क्वायर। और एकदम इसी से आपका सभी सवाल लग जाएंगे। आप इसको इसमें अब कम करेंगे तो एल टू क्या हो जाएगा, एल वन बटे एन हो जाएगा, और ये ए टू क्या हो जाएगा, एन ए वन हो जाएगा। तो इसको सॉल्व करके देख लेंगे, आराम से आपका लग जाएगा। इसको मैंने पिछले वीडियो में सॉल्व करा चुका हूँ। तो उम्मीद करें कि आज आप लोगों को ये सब समझ में आ गया होगा। तो मैं सब जैसे भी सवाल बनते हैं आपको मैं कराते जा रहा हूँ। और ध्यान दीजिएगा, जब रेडियस की बात करें, रेडियस में त्रिज्या, क्षेत्रफल, डायामीटर, और अगर डायरेक्ट बोल देगा खींच कर तब तो आप समझ ही जाएंगे, लेकिन त्रिज्या की बात कर दिया, क्षेत्रफल की बात कर दिया, डायमीटर की बात कर दिया, तो समझ जाइए कि आपको यही कंडीशन दे रहा है, क्योंकि वो उसमें क्षेत्रफल में परिवर्तन हो, त्रिज्या में परिवर्तन होगा तो त्रिज्या क्या होती है, क्षेत्रफल क्या होता है, ए बराबर पाई आर स्क्वायर. तो अगर इसमें परिवर्तन होगा तो क्षेत्रफल में परिवर्तन होगा, और क्षेत्रफल में परिवर्तन कब होता है, या तो दबाएंगे या तो खींचेंगे। तो सिंपल सी बात है, अगर रेडियस, त्रिज्या, डायामीटर और डायरेक्ट अगर क्षेत्रफल या अगर खींच कर देता है, अगर कोई कंडीशन देता है तो आपका फार्मूला यही लगेगा। और ये कंडीशन कोई कंडीशन नहीं देता है तो आपका डायरेक्ट यहाँ पर एन स्क्वायर जब क्या हो जाएगा, एन हो जाएगा, यहाँ भी एन स्क्वायर जब क्या हो जाएगा, एन हो जाएगा, बाकी यही फार्मूला रहेगा। तो उम्मीद कर रहे हैं कि आप लोगों को आज ये पूरा सही से समझ में आ गया होगा। तो आज हम सवाल करते हैं, हर टाइप के सवाल करेंगे इसमें। आप इस टाइप के सवाल कहीं से भी खोज कर अपनी किसी भी बुक से सॉल्व कर सकते हैं। तो आइए हम पहला सवाल लेते हैं। पहला सवाल है हमारा, एक तार जिसका प्रतिरोध बीस ओम है, यदि तार को खींचकर उसकी लंबाई पाँच गुना, उसकी लंबाई पाँच गुना वृद्धि कर दिया जाए तो नया प्रतिरोध क्या होगा। देखिए सवाल लिखने में जितना समय लग रहा है, सॉल्व करने में एक लाइन में लगेगा। देखिए क्या दे रहा है, एक तार जिसका प्रतिरोध क्या है, तो ये पहले प्रतिरोध है खींचने से पहले, तो इसका किसका मान दिया आर वन का, कितना है बीस। फिर क्या बोला, तार को खींचकर उसकी लंबाई पाँच गुना कर दे, मतलब एन का मान कितना दे दिया है पाँच, ये ओम में है। तो बोला कि दिया जो तार का नया प्रतिरोध क्या होगा, तो are to पूछ रहा है। बताइए कितना इजी क्वेश्चन है, अब इससे इजी कुछ हो सकता है क्या। तो आपको क्या करना है, फटाक से आर टू इक्वल टू, लंबाई बढ़ रही है ना, तो लंबाई बढ़ रही है तो आपको बढ़ने वाला लगाएगा R two equal to N square R one. तो are to निकालना है, एन स्क्वायर कितना है, पाँच का स्क्वायर कितना हो जाएगा पच्चीस, और आर वन कितना है बीस, तो आपका हो जाएगा are two equal to कितना हो जाएगा पच्चीस दूना के पचास, या और ये जीरो ओम। कैलकुलेशन देख लीजिएगा, कैलकुलेशन हो सकता है थोड़ा बहुत मिस्टेक हो जाए जल्दबाजी में, तो ये हो जाएगा आपका पाँच सौ ओम। तो रेजिस्टेंस कितना हो गया, पाँच गुना बढ़ बढ़ा रहे हैं तो वायर का रेजिस्टेंस कितना बढ़ गया, पच्चीस गुना बढ़ गया, क्योंकि स्क्वायर के समानुपाती हो तो कितना हो गया पच्चीस गुना, तो आपका नया रेजिस्टेंस कितना हो गया पाँच सौ ओम। तो देखिए कितना इजी क्वेश्चन है, एक लाइन में, ये तो मैंने आपको समझाने के लिए बताया, बाकी एक लाइन में सवाल आपका लग गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं जल्दी जल्दी। एक तार जिसका प्रतिरोध, हम एक सवाल लिख रहे हैं, प्रतिरोध सोलह सौ ओम है। एक तार जिसका प्रतिरोध सोलह सौ ओम है, यदि तार को दबाकर, तार को दबाकर, क्वेश्चन से आपको मतलब नहीं है, क्वेश्चन कोई भी मिल जाए कोई दिक्कत नहीं, उसकी लंबाई में पाँच गुना कमी कर दिया जाए तो नया प्रतिरोध क्या होगा। अब देखिए लंबाई कम कर रहा है तो जो और दबा कर बोल रहा है तो क्या हो जाएगा, यहाँ जो आर आर वन था वहाँ क्या चला जाएगा, ये एन स्क्वायर। तो अब बताइए आर वन का मान कितना है, यहाँ पर नोट कर लेंगे चाहेंगे तो सोलह सौ, और एन का मान कितना है, ये पाँच गुना कर चार गुना कर लीजिए, थोड़ा सही रहेगा कैलकुलेशन, बाकी पाँच गुना भी करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं। तो ये चार, बस इसका मान रख दीजिए, ये सोलह सौ और ये कितना आ जाएगा, चार का स्क्वायर कितना, सोलह, तो आपका सोलह में एक, तो ये सोलह सौ ओम, तो कितना आ जाएगा are to बराबर सौ ओम। बताइए कितना इजी क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन को नोट कर लीजिएगा, बाकी क्वेश्चन आप जितने भी मिलेंगे आप उसको खोज कर सॉल्व करिएगा। फिर अगला देखते हैं। अब देखिए एक तार जिसका प्रतिरोध, हम इसी पर नोट करते जा रहे हैं, आप लोग नोट कर सकते हैं इसको अपने कॉपी पर। यहाँ पर एक तार जिसका प्रतिरोध 500 ओम है, बाकी आप कोई भी मान लीजिए 500 ओम है, यदि तार को, तार की लंबाई, यदि तार की, इसको लीजिए, तार की लंबाई 25 गुना कम कर दिया जाए तो नया प्रतिरोध क्या होगा। देखिए सिंपल सा क्वेश्चन है। एक तार जिसका प्रतिरोध 500 ओम है, यदि तार की लंबाई 25 गुना कम कर दिया जाए तो नया प्रतिरोध क्या होगा। अब देखिए तार की लंबाई कितना कम कर दिया, 25 गुना। अब यहाँ पर कोई भी यहाँ सवाल से पता नहीं चल रहा है कि उसके क्षेत्रफल में परिवर्तन हो रहा है, लंबाई कम कर रहा है मतलब उसको काट भी सकते हैं। और मैंने बोला कि जब तक कोई कंडीशन नहीं देगा तब तक आप मानेंगे कि या तो काटा जा रहा है या तो उसमें जोड़ा जा रहा है, तो उसको काट देंगे तो मतलब कि आपका कौन सा फार्मूला लगेगा, एन स्क्वायर वाला फार्मूला नहीं लगेगा, कौन सा लगेगा, ये यहाँ पर क्या हो जाएगा, एन हो जाएगा। जो मैंने अभी कराया है उसको देख सकते हैं आप। तो अब देखिए कितना है, आर वन का मान कितना है, पहले पाँच सौ और ये कितना कम करा है, पच्चीस गुना, एन का मान पच्चीस है, तो अब यहाँ पर हो जाएगा पाँच सौ और ये कौन सा कितना हो जाएगा, पच्चीस, तो पच्चीस दूना कितना हो जाएगा, पचास, तो ये हो जाएगा आपका बीस ओम। देखिए कितना इजी क्वेश्चन है, बस सवाल पढ़िए और यही से आपका तुरंत सवाल। लेकिन हाँ, सवाल को सही समझना है कि वो क्या बोल रहा है, कंडीशन क्या है, खींच कर है, खींचने वाला है कि नहीं है, कि नॉर्मल बोला है कि या कंडीशन वाला बोला है। तो अगर पकड़ लिए तो सही है, नहीं तो अगर सही से नहीं किए तो दोनों ऑप्शन में दोनों रहेंगे आंसर, तो गलत हो जाएगा। तो ध्यान से सवाल करिएगा और कभी भी क्वेश्चन आपको गलत नहीं होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अब देखिए, एक, एक चालक जिसका प्रतिरोध, यहाँ पर हम चालक ले रहे हैं, तार या चालक, ध्यान से देखिएगा, चालक जिसका प्रतिरोध 30 ओम है, यदि चालक की त्रिज्या त्रिज्या तीन गुना तीन गुना बढ़ाने पर, तीन गुना बढ़ा दिया जाए तो, बढ़ा दिया जाए तो प्र-, नया प्रतिरोध क्या होगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो अब क्या करना है आपको, तार की या वायर की त्रिज्या बढ़ा रहा है तो नया प्रतिरोध कितना होगा। अब देखिए, तो अब इसमें आपको कुछ भी नहीं पता हो रहा चल रहा है कि लंबाई बढ़ा रहा है कि घटा रहा है, लेकिन आप थोड़ा सा सोचेंगे तो पता चल जाएगा। अब रेडियस, त्रिज्या समझ ही रहे होंगे, रेडियस, अब रेडियस बढ़ा रहा है। अब बताइए रेडियस यही तो है, इसकी यही तो है, जो वायर होता है उसकी मोटाई यही होती है, तो इसकी रेडियस बढ़ने का मतलब क्या होता है, इसकी मोटाई में या क्षेत्रफल में वृद्धि होगी। तो एक बात तो क्लियर हो गई कि क्षेत्रफल में वृद्धि हो रही है, और जैसे क्षेत्रफल में वृद्धि होगी वैसे ही आपको मान लेना है, या मैं बता चुका हूँ पिछले वीडियो में, जैसे क्षेत्रफल में वृद्धि हो रही होगी वैसे ही आपको मान लेना है कि लंबाई में क्या हो रही है, कमी हो रही है, मतलब कि इसको दबाया जा रहा है। तो आपका फार्मूला फाइनली जो लगेगा ये are to बराबर आर वन बटे एन स्क्वायर वाला ही लगेगा, लेकिन ये फाइनल वाला लगेगा, ध्यान दीजिएगा। लेकिन हमें अभी ये नहीं पता कि क्षेत्रफल में कितनी वृद्धि हो रही है, क्षेत्रफल में कितनी वृद्धि हो रही है ये पता करना है। जितनी वृद्धि होगी उतनी हम लंबाई कम कर लेंगे, बस एन का मान निकालना है, आपका तुरंत सवाल लग जाएगा। अब देखिए, तो हम जानते हैं कि क्षेत्रफल जो होता है ए इक्वल टू होता है pi R square, pi R square, जहाँ ए क्या है उस वायर का कटा क्षेत्रफल, पाई का मान जानते ही हैं, आर क्या है उस वायर की त्रिज्या है। तो हम मान लेते हैं कि क्षेत्रफल क्या है, बहुत ही इजी है, एकदम प्रैक्टिस करेंगे तो ये हम आपको समझा रहे हैं, आपको आंसर पता हो जाएगा सुनते ही। देखिए ये स्क्वायर है ना, तो तीन गुना बढ़ा रहा है तो क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, नौ गुना बढ़ जाएगा, एकदम सिंपल सा है। स्क्वायर है तो तीन गुना बढ़ा रहा है तो ये तीन गुना बढ़ाएंगे तो कितना हो जाएगा, ये नौ स्क्वायर गुना बढ़ेगा तो नौ गुना हो जाएगा, सिंपल सा बात है, कॉमन से नौ गुना बढ़ जाएगा तो क्षेत्रफल नौ गुना बढ़ा तो लंबाई कितनी कम हो जाएगी, नौ गुना कम हो जाएगी। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, ये तीस बटे में नौ नौ के इक्यासी, आराम से आपका लग जाएगा, तीस बटे में इक्यासी। लेकिन देखिए इसको आ, लगाते कैसे हैं, तो देखिए दो कंडीशन थे। पहले मान लीजिए क्षेत्रफल ए वन था तो त्रिज्या कितनी थी आर वन. अब बोला है दूसरी कंडीशन लेते हैं कि ए टू क्या है, पाई are to square, त्रिज्या वृद्धि करने के बाद। तो अब देखिए हम इसको भाग दे देते हैं, ए वन बटे में ए टू क्या हो जाएगा, पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा, तो आर वन बटे में are to का होल स्क्वायर। तो कितना वृद्धि कर रहा है, त्रिज्या तीन गुना वृद्धि कर रहा है, मतलब कि जो are to है वो बढ़ रही है कितनी, आर वन का पहले का तीन गुना। तो यही मान रख दिया are to में, तो ए वन इक्वल टू कितना हो जाएगा अपान ए टू, ये आर वन और are to का मान कितना है थ्री आर वन, और इसका ये क्या है स्क्वायर है, ये कैंसिल, तो ये हो जाएगा ए वन बटे में ए टू बराबर एक बटे में तीन का स्क्वायर कितना हो जाएगा नौ। तो ए टू इक्वल टू कितना आ गया नौ ए वन। अब देखिए क्षेत्रफल कितनी वृद्धि हो गई, नौ गुना होगी नहीं होगी। आपको मैं बहुत बार बार बोल रहा हूँ कि आप दो बार तीन बार प्रैक्टिस करेंगे आपके जबान पे आ जाएगा। यहीं से आपको इतना सॉल्व करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। स्क्वायर के समानुपाती तीन गुना बढ़ा रहे हैं तो तीन का स्क्वायर कितना हो जाएगा नौ, तो क्षेत्रफल नौ गुना बढ़ गया, तो क्षेत्रफल नौ गुना बढ़ेगा तो लंबाई कितनी हो जाएगी नौ गुना कम, मतलब एन का मान कितना नौ, तो नौ और प्रतिरोध कितना है तीस, तो तीस बटे में नौ का स्क्वायर इक्यासी। सिंपल सा एकदम सवाल है, लेकिन आपको प्रैक्टिस करने की जरूरत पड़ेगी। अब देखिए ये हो गया नौ गुना क्षेत्रफल बढ़ गया, तो हमारा क्षेत्रफल नौ गुना बढ़ जाएगा, तो हमारा एल टू क्या हो जाएगा कम हो जाएगा नौ गुना, एल वन बटे में नौ, ये हो गया। तो जब लंबाई नौ गुना कम हो रही है तो हमारा कौन सा फार्मूला लगेगा ये वाला। तो अब इसको सॉल्व कर लीजिए, कुछ करना ही नहीं इसमें। Are to are one का मान कितना है तीस है और नौ का स्क्वायर इक्यासी, तो तीन से भाग दीजिए, तीन दा में तीस और सत्ताईस दिया इक्यासी, दस बटे में सत्ताईस ओम। सॉल्व कर लेंगे इसको, कोई भी क्वेश्चन लेंगे आपका आसानी से सॉल्व हो जाएगा। तो उम्मीद करें कि आप लोग को ये सभी कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए। तो न्यूमेरिकल से भागिए नहीं, एकदम ईजी है। मैं एक दो दो दो, दो मेथड से बता रहा हूँ, नॉर्मल मेथड से भी लगा लीजिए और शानदार एक ट्रिक है उससे भी लगा सकते हैं। मैंने बोला ना कि यहीं से समझ जाएंगे आपकी लंबाई, त्रिज्या बढ़ा रहा है, त्रिज्या बढ़ाएगा जितना बढ़ा रहा है उसका स्क्वायर उस गुना क्या हो जाएगा क्षेत्रफल बढ़ जाएगा। डायमीटर भी अगर यही देता देता डायमीटर तीन गुना बढ़ रहा है तो डायमीटर क्या होता है आर बटे टू होता है, तो यही बात होती है, तो वो भी क्या होता है नौ होता है। तो सिंपल सी बात है। आप तो उम्मीद करें कि आप इस टाइप के क्वेश्चन जितने भी होंगे आप उसको अपने से घर पे कर लेंगे। तो अगर वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें, और मैं आज वीडियो थोड़ा सा कोई काम की वजह से वीडियो आपको अपलोड नहीं कर पाया पिछले कल, तो आपको वीडियो लगातार मिलती रहेगी। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अपने दोस्तों को भी बताएं कि यहाँ पर क्लास चल रही है, जिसमें अगर आपको मज़ा आ रहा है तो उनको भी बताएं कि आप एक बार ज़रूर देखो। तो और आप लोग सब्सक्राइब जरूर कर दें, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो। और, और अपने घर पे जितनी भी मोबाइलें हैं कम से कम उनका तो लेकर सब्सक्राइब कर ही दीजिए। आप जैसे उनका करेंगे तो समझ लीजिए कि तुरंत हमारे सब्सक्राइबर बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे, क्योंकि मैक्सिमम लोगों ने अपना तो कर दिया, लेकिन अपने घर वाले में जितने मोबाइल होगी तो कम से कम उनमें देखिए नहीं तो कम से कम उनका सब्सक्राइब तो कर दिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।